नमस्कार आज हम बनाएंगे mix wedge ये बनाने में बहुत ही असार है अगर आपके परिवार में सभी को ढाबे की mix wedge पसंद है तो आप इसे घर पर ही बनाएं और इने बिना बताए खिलाएं और वो पता नहीं लगा पाएंगे कि ये mix wedge घर पर ही बनी है क्योंकि ये होती ही इतनी स चलिए शुरू करते हैं इसके बनाने की वीधी इसके लिए हमें चाहिए टमाटर, प्याज, आलू, गाजर, शिमलमिर्च, गोबी, मटर, अद्रक, लैसुन, बैंगन, काजू, तेजबत्ता, लॉंग, दालचीनी, बडीलाइची, जीरा पाउडर, लालमिर्च, धन्या पाउडर, नमक, हल्दी, कसूरी मेथी, क्रीम, पनीर और टेल। सबसे पहले कड़ाई में तेल गरम करेंगे, इसमें हम तमाटर, प्याज और काजू को हलका नरम होने तक फ्राई करेंगे। हमने इसे ज्यादा नहीं भूनना है, तिरफ हमने हलका नरम करना है। यह हमारे नरम हो गए हैं, और इन्हें निकालके अलग रख लेंगे ठंडा होने के लिए, तब तक बाकी की सबजियां हम फ्राई करेंगे। सबसे पहले आलू फ्राई करेंगे, 5-6 मिनट के लिए, आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं, इन्हें निकाल लेंगे। हम बाकी सबजियां डालेंगे, बैंगन छोड़ देंगे हम, क्योंकि वह बहुत नरम होते हैं, जल्दी गल जाएंगे। हमारा टमाटर और प्याज नरम हो गया है, ठंदा हो गया है, पीसे हम पीसेंगे। यह पीस तैयार हो गया, यह दर हमारी सबजियां भी फ्राई हो चुकी हैं, अब इन्हें निकाल लेंगे। अब हमने पनीर फ्राई करना है, हलका ब्राउन देने तक, यह पनीर फ्राई हो गया। इसे निकाल लेंगे, और बैंगन हम फ्राई करेंगे। हम बैंगन एक मिनट के लिए ही फ्राई करेंगे। यह बैंगन हमारे फ्राई हो गया है, इन्हें निकाल लेंगे। और गरम तेल में अपने तेज पत्ता लॉंग इलाईची और डाल चीनी फ्राई करेंगे। इसमें हम अध्रक और लेसन का बना हुआ पेस्ट हम इसमें तयार किया हुआ डालेंगे। और ब्राउन होने तक भूनेंगे। यह हमारे ब्राउन हो गया है अध्रक लेसन। अब इसमें पिसा हुआ जीरा डालकर एक मिनट के लिए भूनेंगे। इसमें हमला हल्दी पाउडर, लाल मिर्चिप, स्वादनुसार, नमक स्वादनुसार, धनिया पाउडर डालकर अच्छे से चलाएंगे। आसने हम बनाया हुआ पेस्ट के तयार किया हुआ पेस्ट डालेंगे। अच्छे से निक्स करके इसे हमने तब तक ढूना है जब तक ये तेल ना छोड़ दे में अब इसमें हम आलू डालेंगे। अच्छे से मिक्स करके फिर हम इतने बाकी की सब्धियां डालेंगे हमने बैंगन और शिमला मिर्च नहीं डाले हैं क्योंकि वह बहुत जल्दी गल जाएंगे और हमारे आलू अभी और गोबी अभी गली नहीं है इसलिए हम पहले इने गल आएंगे अच्छे से मिक्स करेंगे एक कप पानी डालेंगे और अच्छे से चलाएंगे इसे हम ढग कर दो से तीन मिनट के लिए भाप लगने देंगे ताकि हमारे गाजर गोबी सब मिक्स हो जाएं और अच्छे से गल जाएं ये देखिए हमारे गल चुके है हमारे सब्जियां सभी गल चुकी है इसमें हम बाकी की सब्जियां एड करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें हम कसूरी मेती रगड के लिए डालेंगे फ्रेश क्रीम हम इसमें डाल देंगे दो चम्म चम निफ्स क्रीम ली है अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सबी सब्जियां हमारी मिक्स हो जाएं ये लीजिये हमारी ये मिक्स वैस तैयार हो गई है आप इसे की रोटी पराठा ये नान जिस मज़ी के साथ खाईए आप इसे घर पर बनाएं और इंजोई करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद आप इसे घर जाएं